तो दोस्तों, आ चुका है Realme Narzo sixty X five G. तो आज हम आपको इसकी पूरी जानकारी देंगे। बॉक्स की बात करें तो ये ब्लू कलर का है, जिस पे नार्जो सिक्सटी एक्स लिखा है। बॉक्स में हमें एक फ़ोन, एक बैक केस जिसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, जिसके साथ थर्टी थ्री वोल्ट का charger and type C cable देखने को मिलती है। तो आज हम इसमें पर्पल कलर की अनबॉक्सिंग करेंगे। एमआरपी पे मत जाइएगा दोस्तों, इसकी M R P fourteen triple nine है, लेकिन हमें ये फ़ोन सिर्फ इलेवन ट्रिपल नाइन में पड़ा है। तो चलिए बिना किसी देरी किए हम फ़ोन की अनबॉक्सिंग करते हैं। वैसे तो नार्जो सीरीज़ के फ़ोन की परफॉर्मेंस तो अच्छी होती है, चलिए इसकी परफॉर्मेंस को भी देखते हैं जल्दी से। ये हमने लगाया पहला कटर, ये दूसरा और आखिर में तीसरा कटर लगा दिया है। जल्दी से बॉक्स को खोलते हैं और इस फ़ोन की जानकारी को पाते हैं। मैं तो जल्दी से इस फ़ोन के प्रोसेसर को चेक करना चाहता हूँ, जिसका processor MediaTek Dimensity sixty one thousand plus है। बॉक्स को ओपन करते ही हमें फील द पावर लिखा देखने को मिलता है। चलिए जल्दी से पावर और फ़ोन की अनबॉक्सिंग करते हैं। चलिए जल्दी से हमारे फ़ोन को साइड में रखते हैं। इस फ़ोन में हमें तैंतीस वोल्ट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है, साथ में हमें टाइप सी केबल, जो कि हमारे फ़ोन को within a hour half charge कर देता है। वेट वाइज चार्जर तो हैवी है थोड़ा। ये रही हमारी टाइप सी केबल। चलिए इन दोनों को साइड में रख के हम हमारी पावर को ढूंढते हैं, क्या पता हमें पावर ही देखने को मिल जाए। चलिए पहले फ़ोन को देखने से पहले हम हमारे बैक कवर की ओर देख लेते हैं। बैक कवर हमारा तो थोड़ा मैटी कलर में है, जो कि look wise and build wise काफ़ी अच्छा है। हम्म, हमारा कवर तो फ्लेक्सिबल भी है। ऑल ओवर मुझे फ़ोन के बाद इसका कवर काफ़ी अच्छा लगा। कवर के बाद हमें एक क्विक गाइड, जो हमारे किसी काम का नहीं है, साथ में हमें सेफ्टी गाइड भी देखने को मिलता है। इन दोनों के बाद हमें सिम इजेक्टिंग टूल देखने को मिलता है। चलिए जल्दी से हम इन सबको साइड में रखते हैं। तो ये रहा हमारा powerful phone Narzo sixty X. Look wise तो डबल शेड मारा है, पर्पल और डार्क ब्लैक कलर की। काफ़ी प्रीमियम फील भी दे रहा है ये फ़ोन। ओवरऑल लुक वाइज तो ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है।
बात करें फ़ोन की, फ़ोन तो काफ़ी चौड़ा है। Price wise and look wise premium feel आता है। बात करें बैक की, बैक तो उसकी पॉलीकार्बोनेट है जिसपे नार्जो का लोगो भी दिखाई देता है। रियलमी ने इसको इंटरस्टेलर एक्स डिज़ाइन का नाम दिया है। तो बात करें इसके वेट की, इसका वेट 192 ग्राम है। वेट के हिसाब से ये फ़ोन इतना ज़्यादा हैवी फील नहीं होता। हाथ में पकड़ूँ तो ये फ़ोन काफ़ी लाइट वेट फील होता है। बात करें इसकी थिकनेस की, इसकी 7.89 थिकनेस है इस फ़ोन की। कवर डालकर और लुक वाइज काफ़ी अच्छा लगता है ये फ़ोन, जो कि इस प्राइस रेंज में ये फ़ोन काफ़ी स्लिम है। फ्रंट की बात करें तो इसमें 6.72 इंच की full H D plus I P S L C D display मिलती है। इसमें जो स्क्रीन तो बॉडी रेशियो है, मुझे वो भी काफ़ी अच्छी लगी। इस फ़ोन में हमें डायनामिक रिफ्रेश रेट देखने को मिलती है, जो कि 45 हर्ट्ज़ टू 120 हर्ट्ज़ तक सपोर्ट करती है। इस फ़ोन में हमें दो वेरिएंट देखने को मिलेंगे। पहला four G B RAM one twenty eight G B internal memory, जिसका प्राइस इलेवन ट्रिपल नाइन है। दूसरा six G B RAM one twenty G B internal memory, जिसका प्राइस थर्टीन फोर डबल नाइन है। दोनों में हमें four G B RAM extendable memory देखने को मिलेगी। बैटरी की बात करें तो इस फ़ोन में हमें पाँच हज़ार एम एच बैटरी देखने को मिलती है। ये फ़ोन एंड्रॉयड थर्टीन पर बेस है।
कैमरा की बात करें तो इसमें हमें 50 मेगापिक्सल एआई कैमरा देखने को मिलता है। कैमरा क्वालिटी इस फ़ोन की मुझे तो काफ़ी अच्छी लगी। इस फ़ोन में हमें portrait mode, pro mode, pano, film maker, slow motion भी है इस फ़ोन में, डुअल वीडियो रिकॉर्डर एंड नया फीचर इसमें आया है टिल्ट शिफ्ट, जैसे कि आप देख सकते हैं।
इस फीचर में फ़ोन की पिक्चर क्वालिटी कितनी अच्छी हो गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और कैमरा फीचर्स की बात करें तो इसमें हमें एक street mode and night mode भी देखने को मिलता है। जैसे कि आप इसकी क्वालिटी तो देख ही रहे हैं, कितनी अच्छी क्वालिटी दे रहा है इस प्राइस रेंज में। फ्रंट की बात करें तो इसमें हमें 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता है। इसमें मुझे एक फ़ीचर काफ़ी अच्छा लगा कि इसमें हमें 50 मेगापिक्सल का एआई कैमरा देखने को मिलता है, जिसको सपोर्ट करने के लिए हमें साइड में 2 मेगापिक्सल का अपर्चर कैमरा भी दिया गया है। फ़ोन की कैमरा परफॉर्मेंस तो पिक्चर से ही पता लगेगी। चलिए क्लिक करते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं पिक्चर क्वालिटी तो काफ़ी अच्छी आई है, जो कि चार्जर का नेचुरल कलर है वही रखा है इस फ़ोन ने। हाँ, पिक्चर हल्की सी सैचुरेटेड है, पर लेकिन ओवरऑल पिक्चर काफ़ी अच्छी आई है। मैंने एक रियलमी के नार्जो सीरीज़ के फ़ोन में काफ़ी चीज़ें कॉमन देखी है कि रियलमी इसमें सभी अच्छे फीचर्स को डाल देता है। ओवरऑल परफॉर्मेंस की बात करें तो फ़ोन इस प्राइस रेंज में काफ़ी अच्छा है। चलिए आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो like the video and subscribe the channel.